कि रिडिक्टिव पॉलूशन्स किस तरीके से वाटर में पहुंचता है और किस तरीके से रिडिक्टिव पॉलूशन्स वाटर में पहुंचकर हमारे लिए टैंस्स होता है और अगर बात करें तो रिडिक्टिव अलिमेंट्स असे होते क्या है जो डिफरेंट तरह के पॉलू इन चीजों को देखते हुए बात करते हैं और यह पूरा का पूरा जो टॉपिक है वाफ साइंस टेक्वर्मेंट दोनों के साथ लेकर आप आगे बढ़ सकते हैं सबस्क्राइब करते हैं और श्यों पर आप बेए्ट को ट्सक्राइब अपर नायां पिर था थांप्रवान देख नायार लेक्रसेशव। यूम को साइंस टेक Опर आपको साइंस दें संहल दा प्रात हो किल भूल्जै सीज पर आीनि विक तीजिए आ एक है मैं साइंस हैं फ्गर्डंक असा है हम आपर रधा को अपत्यों कि नियुक्शन ञुंस फ्म प्रेट keto यह जो telegram platform आप देख रहे हैं यहाँ आपको पूरे के पूरे PDF आप यहाँ से PDF ले सकते हैं तो ultimately you can save your life of time. तो make a notes and all. और academy पर दोस प्रफाइल यूपल can see here academy.com अपलिके देटाब रभी पेग्रेड़ी2010 here are my plus classes and free special classes are available. this is my use code रभी उप्रसे. those people can use. before going to join any courses we will get some debate also. these are the educators on academy. those you can see on the live guys. for like in the live sessions and these are very professional teachers and very experienced in this UPSC fields. so this is the introductory offer and this is for UPSC 2023. so don't miss to join this guys. this offer is valid this time if you are going to join. 10% off right now and see here guys in this case the booklets, all the books and test series. okay everything is available here for 2023 sessions. so don't miss this offer right now. this is my science and technology practice session. those for that you people can enroll with me. 15 questions with 15 minutes every Wednesday at 4 pm. people can connect with me. or somehow here you will get the science and economics as fun with all of you. so your questions in sessions that we will discuss with you. and somewhere that interest part is very very important. so this practice session will help you to build an interest in the science and technology. so let us start with the current topics about reductive pollution in the water. before going to start reductive pollution, this means to be able to run the energy of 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 energy. निचर अगर किसी ओर की अंदर दर ना फिए देंजर लेंगि यह से उनको free-form में कर देटे-धर घर वेरी डेंजर एंड रदे जाथ वेटर अल्फा बीटा अगामा एटिटाश्ट को कि वह अनस्टेबल होते हैं सब्सक्राइब करें तो यह तो आपको निचर में मिलता है इवन ऐसे कौन सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें जो आपको वाटर में दिखेगा ऐसा कंटमिनेशन के फ़ाम है युरिनियम थोरियम और एक्टियम यह ऐसे डिट वैलिमेंट्स हैं जो जो कंटमिनेटर वाटर में दिख जाते हैं इवन टूइज बैक एक वेस्टिन के विपर फ्रम इंडिया के वाटर में युरिनियम भी होता है तो कहीं ना कहीं यह लेक्टर जो आपको 2019 को में हैल भी करता है कि नाट ओंडी द्रिंकिंग वाटर है युरिनियम वगरा भी होते हैं अब बात होती है यह यह रेडिक्टिव एलिमेंट्स यहां पहुंचते क्या से इनके बारे बहुत सा बात करें तो यह सब्सक्राइब के साथ जाकर नीचे अक्विफर में हो जाते हैं जो भी होता हुदा उनसे कासे ग्राउंड वाटर पेंटामिनेशन करते हैं और आपको बताओं तो रेडिक्टिव एलिमेंट्स होते हैं वह ग्राउंड वाटर में ज्यादा खतरनाग होते और जादे मात्रा में मिलते हैं अब बात ही होती है कि ग्राउंड वाटर में यह पहुंचते हैं तो बात करें तो वैसे तो रेडिक्टिव एलिमेंट्स की बात करें तो दो रीजन्स होते हैं दवन अस नेचर और बीदिव एलिफिद्टे और दूसरा है जहाँ पे यहां फाहर बाहर आता है किसी वालकेनोस से में बहुत सारे गैसे निकलते हैं वहां इस पहले हमें और जहां वाटर बॉडी सो ने लगते हैं और यह तरह का जो मैगमा-पेश्च और रेक्टिव पहले हवा गैस के फार में बनते हैं फिर देरे देरे सटल डाउन होकर जब वो वाटर बाटी से मिलते कहीं न कहीं वह उसको रिडिक्टिव अलिमेंट के साथ कंटामिनेशन कर दें दूसी चीज़ बताऊं तो एक्वर्टिक सिस्टम में बहुत सारे टॉक्सिक अलिमेंट्स वहां से दिर दरे पहुनते हैं फिर रिक व मETर धिर अलिके होने के बाद दिर दिर फाठी और भी नीचे राक्स में होते हैं यह सारे एक और प्रॉसेस देखा जाता है कि डिजॉप्शन प्रॉसेस भी करते हैं जो भी चीज़ें स्वाइल में कहीं अबिलेबल होती है वहां से छोड़कर उस सर्फिस को चली जाती है तो रेडियम वगरा ऐसे ऐसी चीज़ा होती है जो उस जगह के एरियाज में बहुत सारे इंपोर्टेंट एलिमेंट्स और चीज़ों को वहां से छोड़ देती है जैसे मैंने कहा कि मान लो किसी एरिया में अगर कोई हीट वगरा बढ़ जाए तो वाटर में मान लो कोई ऐसा करेकटर वहां पर उस जगह पर ऑक्सिजन लेट कम हो जाता है इस तो Gru Beim को we can get it is option में के होता है कोई सब्स्ट जगापर होता यह तो रेडियम भी कही ना कहीं groundwater में होते हैं और वह भी कहीं ना कहीं मीशे groundwater में चले चाने जाते हैं और यह चीज़ आपको समझ में आगी कि इसका सोर्स यह होता है और यह दिस आपको एलेमंट्स की रिडिक्टिव एलिमेंट्स की बात हो रही है अगर आप देखो तो यूशन और सीज में भी अगर देखो तो दिरे-दिरे आपको यूरिनियम एक रिपॉजिटरी के फॉर्म में होता है वहां भी कठा मिलता है लेकिन दिहां रखे का यहां पर जो ओशन और सीज जो नेचरल यूरिनियम है वह आपकी वज़से नहीं हो नेचर में अरड़ी वहां मौज़ूद है लेकिन वह यूरेनियल काबोनेट के फार्म में होते हैं यह तो नेचरल रहा दोस्त नेचरल केसे में आप कुछ नहीं कर सकते पर एंट्रोपोजिनी केसे में जो रिस्पोंसिबिल्ट पगराते जो भी थे वह सारी के उसीर ओक्पर इसमें क्या होगे देवर डिस्पस्ट चितर गया और जब भी बारिश और भी यह पानी मौद दिरे इंटर इंटरे इंटर इंटर इंट्वा टेमली तो फुकु सिमा के हाधसी में तो आई तींग यू प्ली वरी वर्यवल ज कहीं ना कहीं here human is responsible अगर आपने पूरी handling और केर में ठीक से किया होता तो you will not get this type of problem in that areas even a part of बहुत सारे nuclear weapons को investigate किया जा रहे है बहुत सारे nuclear power houses को बनाए जा रहे है उन areas में जैसे हम uranium maze atom bomb की बात कर रहे हैं uranium made या radioactive element waste हम electricity generation की बात कर रहे है in this process में अगर आप ज्यादा तर अगर आप देखो nuclear reactors कहां होते हैं जो यहां पर नुकलर रेजिसे पावर बनाते हैं यह विलगेट इन दे coastal areas जारा तर nuclear power plant दुनिया के लगवक 60-70% nuclear power plant और कहीं न कहीं उनके जो waste or contamination होते हैं उस areas में देखो जो marine water होता है वहां बर जाते हैं वह इवन water को ठंडा करने के लिए coolant वगरा भी यूज किया जाता है पावर generation करते समय ठीक है तो वह contamination भी कहीं न कहीं उस river उस ocean water में जाता है और दूसरी बाब बताऊं तो नूकले समरीन वगरा जो होते हैं जो nuclear reactors से चलते हैं कि वेनेवर नूकले समरीन नूकले समरीन्स आहिए उसमारीन पार होते हैं कि इसमें और रिदेगर कंटामिनेशन सो तर यहीं पर कुछ चीज और बात बाद कर लें कुछ बात कर To अगर कोई सब्मरीन का एक्सिश्ट इव दंपिंग करते हैं जैसे कई ऐसे इस घ्लिक इनके पास रीप्लाइश इंनके प्लाइश रीप्लाइश भलेंट कर दे और इसको एक लेवल तक पहुंचा देज़ा पर इटल भी नॉट बीदर बीकम डेंगरस का इन प्लाइबन इव अधार पूर में बनाया था बाद में लोगों ने दो और बनाया तो कल्पक का में बनाया तमइलाडू है सब्सक्राइब बहुत सारे करीब साथ एसी जगह जहाएं रियक्टर से और जिसकी मदस इंडिया में एर अरूंड थ्री पसें पावर जेनेरेशन न्यूकलि एनरजी स से हो रहा है तो अच्छी खासी मात्रा में आप देखो तो यहां पे न्यूकलर वेस्ट वगरा नहीं कर रहा है तो रेडियक्टिव वेस्ट की डंपिंग नहीं करनी चाहिए अगर आपके पास रिप्रॉस्टिव पांट है तो यूशुड ट्राइड रिसाइकल इट अब दे यह साहिए ढोशुड पानबर सारे जोब सर नहां अगरें सार्य होटा है जी आपको साहित देख़ने को मिल जाता है यह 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 आपको deposition होता है जो कास्मोजनिक रेडियोनिकलाइट्स हैं उनके नाम ही लिखे गए वेरी वेरी डेंजरस अब आत होती ही रेडिक्टिव एलेमेंट्स करते गया हैं देखो रेडिक्टिव एलेमेंट्स बहुत ही लेबल पर प्राउलम क्रियेट करते हैं एक यूमन हेल्थ के थू अगर इनहेल करके बॉडि के अंदर जाते हैं आपकी बॉडि के बॉडि के अंदर जाते हो धिरे-दिर हो सकता है कि आपके टीशू में जाके एब्जॉर्व हो रहे हो किसी पॉलूटेट वाटर के दूद्र दिरे-दिर और आगे चलकर एक सीरियस ह कर सकते हैं ऐसा भी हो सकता है कि हाई डोज अब पर एडीशन है ना किसी तरह की प्रवल्बarinस टैटनेशन करके सकती है सकती है घुड़े फिरेबल देखो पर profound यूसे मैं चैंसर जैनिक मुटिशन है ना कॉट्रा एक को मूर्स बाल सी तरह की प्रवल्ब्र प्रवलब्र जैसे generation to generation destroy हो सकती है, that type of situation you people can see in the case of Hiroshima and Nagasaki, जब हावा little boy or fat man drop हुआ था. Impact of human health की बात करें तो मैंने अभी पीछे आपको बता ही दिया, वो चार level पे impact है, पहला तो जो immediate होता है, शोटे term के लिए होता है, और जिसको recoverable कर सकते हैं, skin की problem, lungs की problem, genital problems, hair fall type की, long, long, long effect जो हो सकता है, जो permanent outcome हो सकता है, permanent, sorry, permanent आपको मतलब उस तरह की बिमारी होती है, जिन में आप cancer, contract, cholera, dysentery, इस तरह की चीज़ें, pneumonia, इस तरह की problem होती हैं, और इस तरह की चीज़ें आपको आगे चलकर हो जएता है, dead be cause कर ले, यह दूसरे level की problem होगे, तीसरे level की problem होगे genetic effects, जो ionizing radiations होते हैं, radioactive elements वगरा के जो ions और charges हो, वो सकता है, आपके germ self अगरों को भी kill करते हैं, उनके numbers तो कम करते हैं, और यह आपकी नई off-strings को भी जाती हैं, genetic diseases नेक्स characters को भी जाती हैं, और heredity diseases आप जाती हैं, heredity diseases क्या होती हैं, और मालू किसी मदर को उस तरह का radiation या effect होता है, तो उसके बच्चे की death हो सकती है, या बहुत सारे mental retardness हो सकते हैं, बच्चे का brain का development ना हो, so in that way there is a different type of impact of the human health, कुछ ऐसे parameters हैं, जो कई कुछ current affairs जो नए updates आएं, जहां बर WH-ो के कुछ recommendations हैं, अगर हम radio activity को measure करते हैं, तो actual में हम या तो bacural या फिर curie, ये कुछ units होते हैं, जो reductive pollution को या रेडिक्टिविटी को measure करने के units होते हैं, जिसमें हम नाबते हैं, तो इसे mass को किलोग्राम में नाबते हैं, distance को में मीटर में नाबते हैं, वैसे ये रेडिक्टिविटी को बेगुरल में नाबते हैं, एनर्जी एब्सॉब पर यूनिट मास, उसको हम ग्रे कहते हैं, उसको हम ग्रे कहते हैं, ये कुछ units हैं, जो reductive pollution में या रेडिक्टिविटी के लिए मेजर किये जाते हैं, सीवर्ट आपको जानने की पहुंच जरूरत है, सीवर्ट इस वेरी वेरी इफ़ॉर्ट है, जो कि डबलू एच्चो का एक पैरामीटर है दोस्त, सीवर्ट क्या होता है, वो radiation जो हमारी बॉड़ी के जो टिशू होता वो एब्सॉर्ब करता है, उस पूरे radiation को जो हमारी बॉड़ी एब्सॉर्ब करता है, उस पूरी वेलु को सीवर्ट कहते हैं, तो सीवर्ट क्यों एक ऐसा radiation जो हमारे टीशू एब्सॉर्ब करता है, ये इसका ना एक पैरामीटर दिया है डबलू एच्चो नहीं होनी चाहिए, ना इधर इस वेरी वेरी डैंजरेस, ठीक है, फिलहल तो small amount of radiation भी हमारी बॉड़ी में होता है, और extended amount of radiation भी हम में होता है, extended amount of radiation भी हम में होता है, तो human health के लिए वो harmful होता है, और radioactivity अगर आप drinking water में चेक करना चाहते हैं, इसको measure करने का जो parameter होता हूँ से कहते हैं, grass alpha test, तो याद रखे हैं, अपने objective paper है, grass alpha test क्या होता है, so grass alpha test is those we people are using to measure the radioactivity in the drinking water, ओके, तो यहाँ पर मैं आपको sea word बोलूँगा, that is very important, and grass alpha test बोलूँगा, this is very important, यह दो question आप अपने objective के लिए तेया रखना, sea word generally वो radiation जो हमारी body में अब्सॉर्फ होता है, और drinking water के अंदर radiation को चेक करने के लिए, हम grass alpha test करते हैं, यह है वो current affairs, जिसके basis से मैं आपको पूरा का पूरा एक current के सारे topics लेकर रहा हूँ, यह बोला जाता है कि परवर्ष, परवर्ष, आपका जो permissible limit है, रिफेरेंसे जोज लेमिट है, वो 0.1 microsieverts per year होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, मतलब up to those, in those areas you are getting under the exposure of radiation, वो आपको लगबस 0.1 microsievert per year ही होना चाहिए, यह बोला चाहिए, यानि आपके tissues इतना ही सीवर्ट per year, वो radiation को absorb करें, उससे ज़्यादा नहीं, नाइधर it will be dangerous to you, United States Environmental Protection Agency ने क्या किया कि रिडियो न्यूकलाइट्स rules इशू किया, गाइडलाइन दिया है, रिडियो न्यूकलाइट्स rules में उन्होंने क्या बताया है कि किस किस इमाउंट में, किस किस तरह के elements या जो चीजें हैं, कितनी होनी चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, एक standard बना है, जैसे 5 picocuri per litre radium टाइप की चीजें होनी चाहिए, उससे अधार नहीं होनी चाहिए, 30 microgram per litre for uranium उससे अधार नहीं होना चाहिए, ठीक है, 15 picocuri per litre for grass alpha meters होनी चाहिए और 5 millirem per year for the grass beta meter होनी चाहिए, यह एक मानक है, जो radionucolites rule के हिसाब से, जो आया है recent current updates में, तो यह recent updates है जिसको आप धियान रखेंगे, WHO का recommendation क्या है drinking water को लेकर, और पूरे वीडियो के पीछे, पूरे lecture के पीछे यही एक current affairs है, जिसको लेकर पूरा मैंने आपको radiative pollutions के background, natural anthropology, सब कुछ बताया, actual current affairs का topic यह है, अब बात होती है कि future में हम क्या करेंगे, क्या करना चाहिए, तो definitely कहिस हमारे पास एक proper system होना चाहिए, waste की proper dumping होनी चाहिए, waste की proper dumping होनी चाहिए, उसकी recycling होनी चाहिए, proper mining होनी चाहिए, nuclear power houses को proper maintain करना चाहिए, कोई भी radioactive pollutions को जब हम polym karni में मिलाते हैं, कुछ भी करते हैं, तो उसकी proper analysis of monitoring होनी चाहिए, क्या है उसकी अंदर और किस तरह का हम उसको control कर सकते हैं, और proper effective treatment method भी हमें adopt करना चाहिए, जब भी इस तरह के radioactive pollutions हम किसी water body में करते हैं, बहुत सारे treatment हो सकते हैं, यह बहुत सारे ऐसे procedures हैं, जिनके त्रू हम radioactive pollutions को water में जाने के पहले काफी हद तक कम कर सकते हैं, So these are the way forward for the coming future, हम इस तरीके से radioactive pollutions काफी हद तक कम कर सकते हैं, और सीवर्ट की जो मैंने यूनिट बतायों ध्यान रखेगा, जो मैं फिर बोल रहा हूँ, 0.1μC per year से ज़ाद exposure नहीं होना चाहिए, यूशुड बेरी क्लियर गाइस, तो यह पूरा का पूरे radioactive pollution था, जिसमें जुड़ा हुआ जो current affairs है, मैंने आपको यहां करा दिया, अब अंत में चलते हैं आपको एक चीज़े और बता दूंगो, UPSC, CSE, combat, 23rd January को 11 बजे है, इसे भूलिएगा नहीं, 56 questions, 60 minutes का आपको करने हो रहा है, इसमें आपको काफी scholarship दे जाती है, और आपके ranking के हिसाब से आपको अलग अलगता रहा है कि आपको awards भी मलते है, even यह test जो होता है, वो Hindi और English दोनों ही माध्यों में होता है, और test को join करते हैं, रभी UPSC का code यूज़ करना ना भूले, इन्वें आपको extra discount भी मिल जाता है, whenever you are going, फिलाल यह test पूरी तरह से free है, UPSC CSC के mega test series हैं, जो start हो गया है, 15 questions, 15 minutes तो है, Hindi और English दोनों ही माध्यों में, different different subjects के mega test series है, जो चल रही है, और इसमें एक fun है यह दोस्तों, जहाँ आप different subjects की evaluation कर सकते हैं, यहाँ पर मेरा भी जो एक science एंटेकर जो पूरा का पूरा course है, हर वेटन से चार बजे लेकर मैं खुद आपके साथ रूब रूब होता हूँ, आपकेडमी पर optional subjects के भी bilingual और हिंदी lecture launch हो रहा है, जहाँ पर आप UPSC CSC 2021 की paper analysis हर subject की देख सकते हैं, इवन एकाडमी पर iconic subscriptions के लिए आप जोइन कर सकते हैं, और यहाँ पर mentorship भी मिलते हैं, आपको लिटरल ही बता हूँ, आपको काफी event मदद मिल जाती है, mentor मिल जाता है, tutor मिल जाता है, पुरी देखरेक करता है, पुरी preparation में, एकाडमी पर आपको loan facility भी दी जाती है, अगर किसी तरह का कोई loan चाहिए, या मतलब या कहलो कि आप courses को join कर सकते हैं, 0% interest rate पर आप course join कर सकते हैं, किसी तरह का financial crunch है तो, यह plus और iconic subscription के prizes हैं, रवी UPSC आप passport use कीजए, और कोई भी course आप जोईन करते हैं, 10% आपको extra discount मिल जाएगा, even not only for general studies, optional subject में भी रवी UPSC code पर आपको discount मिल जाता है, यह science and tech का comprehensive course है, जो science and tech और environment दोनों ही course को लेकर, my classes are starting and running now from the 21st December, जहांपे science and tech की पूरी classes उसके बाद I am going to schedule for the environment, 30 to 35 questions you people know variable, these are coming from these two subject only, यह मेरा passcode है, using code is for use कीजएगा, जब भी code join करना हो, लास में चलते लदे दो, यह telegram में मेरा PDF है, यहां से आप लेली जएगा link है, अने केजमी पे मेरे profile है, यहां मेरी plus your free special classes भी अविलेबल है, रभी UPSC मेरा use code है, this is the batch which are going to start from the 27th January, different type of batches on the basis of your requirement it is available, इन्हें आपको पूरे के पूरे batches जब जोइन करते हैं, courses जोइन करते हैं, मैंने आपको code बोल दिया, रभी UPSC को इसको use करेंगे, तो आपको extra discount भी मिल जाधा 10% extra, और यहां बर आपको पूरी की पूरी किताबें भी दी जाती है, हांते में चल देलते दोस्त, इस channel को subscribe करना, लिटा बजाना, like और share करना मत भूलेगा, और PDF के लिए मैंने आपको बोला Telegram से आप ले ले, तो चलिए दोस्त, अगले lecture में आपके साथ फिर मुलाकात होगी, किसी नए topics के साथ, तबते के लिए अपना ख्याल रखें, बाए